नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Fourth Eye News पर। मैं सत्येंद्र सिंह हूँ और आज हम जिस विधानसभा सीट की बात कर रहे हैं वो विधानसभा सीट दुर्ग ज़िले में आती है और वो भले ही साल 2008 में अस्तित्व में आई हो, लेकिन उसके अलग अपने महत्व है और एक उसकी अलग पहचान है। तो जानिए ये कौन सी विधानसभा सीट है।
Fourth Eye News की खास विधानसभा सीट विश्लेषण की सीरीज को आप सभी ने भरपूर प्यार दिया है। बीते दिनों हमने हमारे प्रदेश की कुछ विधानसभा सीटों को लेकर स्पेशल रिपोर्ट तैयार की थी, जिस पर आप लोगों ने अपनी प्रतिक्रिया भी दी थी। कुछ और सीटों को लेकर दर्शकों ने कमेंट बॉक्स में अपनी मांग रखी और उनका सम्मान करते हुए हमने इस दिशा में काम करना भी शुरू कर दिया है। आप सबकी डिमांड पर आज हम हमारे प्रदेश की एक और विधानसभा सीट का विश्लेषण लेकर आपके सामने पेश हैं। ये सीट है वैशाली नगर विधानसभा। साल 2008 में भिलाई नगर विधानसभा क्षेत्र से विभाजित कर वैशाली नगर विधानसभा क्षेत्र का निर्माण किया गया था। इस विधानसभा क्षेत्र में भिलाई नगर निगम के लगभग सैंतीस वार्ड भी आते हैं, जिनमें सुपेला, हाउसिंग बोर्ड कोहका, कैलाश नगर और कुरुद, नेहरू नगर, जुनवानी जैसे क्षेत्र आते हैं। यहाँ अब तक तीन विधानसभा चुनाव और एक बार उपचुनाव हुए हैं। इस क्षेत्र के फरीदनगर में मुस्लिम वोटरों की संख्या भी अच्छी खासी है। व्यापारियों और संघ के पुराने कार्यकर्ताओं की क्षेत्र में अधिकता होने के कारण तीन बार भाजपा ने अपना कब्जा जमाया। वैशाली नगर विधानसभा बनने के बाद साल 2008 में पहला चुनाव हुआ। उसी साल परिसीमन के बाद अस्तित्व में आई इस सीट पर पहले चुनाव में बीजेपी की Saroj Pandey ने कांग्रेस के बृजमोहन सिंह को करीब इक्कीस हजार वोटों के अंतर से हराकर जीत दर्ज की थी। चुनाव में Saroj Pandey को तिरसठ हजार अठहत्तर वोट मिले थे। वहीं उनके प्रतिद्वंदी कांग्रेस प्रत्याशी बृजमोहन सिंह इकचालीस हजार आठ सौ ग्यारह वोट ही अपने नाम कर पाए, जिसके चलते बृजमोहन सिंह को इक्कीस हजार दो सौ सड़सठ वोटों के अंतर से हार का सामना करना पड़ा। Saroj Pandey वर्तमान में Rajya sabha सांसद हैं। 2008 में हुए विधानसभा चुनाव में भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर Saroj Pandey को जनता ने अपना प्रतिनिधि तो चुना, मगर इसके ठीक छह महीने बाद Saroj Pandey ने विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया और लोकसभा चुनाव लड़ा। इसमें भी उन्होंने जीत हासिल की। इसके बाद 2009 में हुए उपचुनाव में भाजपा को जनता की नाराजगी देखने को मिली। उपचुनाव में जनता ने कांग्रेस प्रत्याशी भजन सिंह निरंकारी को सैंतालीस हजार दो सौ पच्चीस वोटों के साथ अपना प्रतिनिधि चुना, जबकि भाजपा प्रत्याशी जागेश्वर साहू को पैंतालीस हजार नौ सौ संतानवे वोट मिले। इस उपचुनाव में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और साडा अध्यक्ष रहे भजन सिंह निरंकारी भाजपा के जागेश्वर साहू को हराकर विधायक बने। फिर आया साल 2013 का विधानसभा चुनाव। इस चुनाव में बीजेपी प्रत्याशी विद्यारतन भसीन ने बहत्तर हजार पाँच सौ।
चौरानवे वोटों के साथ बड़ी जीत हासिल की। विद्यारतन भासीन के प्रतिद्वंदी और कांग्रेस प्रत्याशी भजन सिंह निरंकारी को 2013 के चुनाव में अड़तालीस वोट मिले थे, जिसके चलते उन्हें बड़ी हार का सामना करना पड़ा। इस तरह से 2013 और 18 के चुनाव में वर्तमान विधायक विद्यारतन भासीन ने अपने प्रतिद्वंदी कांग्रेस के भजन सिंह निरंकारी और भिलाई के पूर्व विधायक बदरुद्दीन कुरैशी को हराकर कांग्रेस की लहर के बाद भी भाजपा के गढ़ को बचाए रखा। वर्तमान में वैशाली नगर विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस से अगर दावेदारी की बात की जाए तो भिलाई जिला अध्यक्ष मुकेश चंद्राकर, पूर्व जिला अध्यक्ष तुलसी साहू, भिलाई निगम के नवनिर्वाचित पार्षद और निगम की एमआईसी मेंबर रीता सिंह गेरा क्षेत्र में सक्रिय हैं। फिलहाल भिलाई जिलाध्यक्ष की कमान संभाल रहे मुकेश चंद्राकर सीएम के करीबी और नए चेहरे होने के चलते प्रबल दावेदार हैं। पिछली बार कांग्रेस को वैशाली नगर विधानसभा सीट के प्रत्याशी चयन के लिए कड़ी मशक्कत करनी पड़ी थी। नामांकन के अंतिम समय में यहां के प्रत्याशी के नाम की घोषणा हुई थी। वर्तमान भिलाई विधायक देवेंद्र यादव का स्थानीय निवास इसी विधानसभा क्षेत्र में पड़ता है। इसके अलावा नगर निगम भिलाई में भी कांग्रेस ने लगातार तीसरी बार कब्जा जमाया है। यही नहीं, दुर्ग संभाग के 20 विधानसभा क्षेत्रों में सिर्फ पूर्व सीएम डॉक्टर रमन सिंह और वैशाली नगर विधायक विद्यारतन भसीन ही अपनी सीट बचाने में सफल रहे। इसलिए कांग्रेस के लिए यह प्रतिष्ठा का विषय बन गया है। कांग्रेस के नेता आरएसएस और भाजपा के गढ़ को तोड़ने के लिए भाजपा के असंतुष्ट नेताओं को अपने पाले में करने की कोशिश में हैं। वैसे आप इस बार इस सीट पर किसकी दावेदारी प्रबल मानते हैं और क्या पूर्व जनप्रतिनिधियों ने इस विधानसभा में विकास के काम किए हैं? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। बने रहिए Fourth Eye News के साथ। नमस्कार।
तो देख लिया आपने आपने इस विधानसभा सीट के बारे में जान लिया। ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको इस तरह की और ख़बरें देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा ताकि हम इस तरीके की और ख़बरें आपके लिए लेकर आते रहें।